हेलो गुड मॉर्निंग साथियों, welcome to MPS motivator. यह शिक्षा का ऐसा प्लेटफॉर्म है जिस पे आप अपने घर पे रहकर अच्छी शिक्षा को प्राप्त कर सकते हैं। आज हम फिर नए वीडियो के साथ आपके साथ क्लास टेंथ का जो केमिस्ट्री जो दूसरा चैप्टर हम लोगों का चल रहा था, अम्ल भस्म तथा लवण, उसका मैं आज तीसरा पार्ट लेकर आया हूं, जिसमें हम लोगों ने पिछले वीडियो में सोडियम हाइड्रोक्साइड अर्थात कास्टिक सोडा के बारे में चर्चा किया था, जिसमें हमने आपको सोडियम हाइड्रोक्साइड जैसे NaOH है और NaOH में एक सोडियम है, एक ऑक्सीजन है और एक हाइड्रोजन है। तो उसी प्रकार हमने देखा कि इसमें एक H2 गैस आ रही है और H2 गैस का हमने उपयोग बताने का प्रयास करेंगे हम इस वीडियो में। हमने देखा कि जैसे सोडियम हाइड्रोक्साइड, मैं थोड़ा सा हिंट्स दे दे रहा हूँ पिछले वीडियो का, जैसे आप लोगों सोडियम हाइड्रोक्साइड में हमने बताया था कि सोडियम क्लोराइड पे वैद्युत अपघटन किया जाता था, सोडियम क्लोराइड जाता था जब विद्युत अपघटन के फलस्वरूप तो सोडियम धातु बन जाता था और क्लोरीन क्या बन जाता था, गैस बन जाता था। तो हम लोग को अभी पढ़ना है इस टॉपिक में हाइड्रोजन गैस का उपयोग। उपयोग मतलब क्या कि जो हाइड्रोजन गैस होता है किसका, सोडियम हाइड्रोक्साइड का, उसका उपयोग क्या है। तो जैसे उसका पहला उपयोग है ईंधन के रूप में। जैसे क्या है कि आप जलावन के रूप में यूज करेंगे किसका उपयोग, हाइड्रोजन का। जैसे हम लोग घर में एलपीजी गैस का उपयोग करते हैं, जिसका लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस जिसको कहा जाता है। जैसे बहुत सारे ईंधन है, ऐसा नहीं है कि आप जो खाना बना रहे हो वही एक क्या है, ईंधन है, ऐसा हो सकता है दूसरा भी ईंधन हो सकता है। तो जैसे हाइड्रोजन गैस में पहला उपयोग हम लोगों का क्या है, ईंधन के रूप में, और दूसरा उपयोग आता है अमोनिया बनाने में। अमोनिया बनाने में देखिए अमोनिया का फुल फॉर्म होता है, जैसे बिहार बोर्ड हर साल यह क्वेश्चन किया है जो मैं आपको बता दे रहा हूं। अमोनिया का फुल फॉर्म होता है NH3। क्या होता है, NH3। अमोनिया का डायरेक्ट आपको क्वेश्चन करेगा कि अमोनिया का सूत्र क्या होता है, तो डायरेक्ट NH3 टिक कर देना है। फिर मेथेन पूछता है, एथेन पूछता है, तो आगे हम बढ़ेंगे तो इसमें बताएंगे। लेकिन अमोनिया जो है ऐसे डायरेक्ट याद रखिएगा कि सोडियम हाइड्रोक्साइड में जो क्लोरीन आता है, जो हाइड्रोजन आता है, उसका उपयोग कहाँ होता है, अमोनिया बनाने में, बस इतना याद रखना है। लेकिन अमोनिया का जो डिटेलिंग है, अमोनिया कैसे बनता है, यह आपको क्लास ट्वेल्थ में इनऑर्गेनिक में पढ़ाया जाएगा। ठीक है, अब हाइड्रोजन गैस का उपयोग हो गया तो दूसरा उपयोग आया क्लोरीन गैस का उपयोग। क्लोरीन गैस का उपयोग, जो क्लोरीन वैद्युत अपघटन के फलस्वरूप सोडियम धातु बनाता था और क्लोरीन किसका निर्माण करता था, गैस का निर्माण करता था। तो हम लोग जो क्लोरीन का उपयोग देखेंगे वह क्लोरीन का उपयोग कीटाणुनाशक बनाने में, जैसे क्या है, कीटाणु नाशक मतलब क्या है कि कीटाणु को मारने में जो हम दवा का यूज करते हैं, जैसे छिपकली हो गई, चाहे हमारे घर में ज़्यादा चूहा हो जाते हैं तो उसको मारने के लिए यूज किया जाता है, तो उसमें क्लोरीन गैस का उपयोग होता है। फिर दूसरा है जैसे जल को शुद्ध करने में, जैसे जल आपका कोई गंदा हो गया, जैसे जल, और जल को हम लोग शुद्ध जैसे करना है जल को, तो उसमें भी क्लोरीन गैस की महत्व होती है। तो पहला उपयोग हाइड्रोजन गैस का कि ईंधन बनाने में हम उसका उपयोग करते हैं, अमोनिया बनाने में जिसका फुल फॉर्म होता है एन एच थ्री, जिसका सूत्र होता है, और एन एच थ्री का जो बनाने की विधि है वह हमें क्लास ट्वेल्थ में इनऑर्गेनिक में पढ़नी है। फिर देखिए क्लोरीन गैस में देखिए पहला कीटाणुनाशक बनाने में, और दूसरा कहाँ यूज करते हैं, जल को शुद्ध करने में। बहुत सारा उपयोग है, जैसे Sodiumhydroxide पे जो मेरा पिछला वीडियो था उसी का यह भाग है NaOH का उपयोग। उसका पार्ट्स है हाइड्रोजन और क्लोरीन, किसका पार्ट्स है, Sodiumhydroxide का। अब हमें पढ़ना है कि Sodiumhydroxide का उपयोग। एग्जाम में दो नंबर में क्वेश्चन आता है हर साल कि Sodiumhydroxide के दो उपयोगों को लिखिए। तो देखिए Sodiumhydroxide का पहला उपयोग है साबुन बनाने में। जैसे पहला उपयोग क्या है, साबुन बनाने में, साबुन बनाने में। जैसे आप यूज करते हैं डेटॉल, लाइफबॉय, बहुत प्रकार का साबुन है जिसमें किसका यूज होता है, Sodiumhydroxide साबुन में होता है। दूसरा उपयोग है इसका कागज बनाने में, कागज बनाने में। पहला उपयोग Sodiumhydroxide का पहला उपयोग साबुन बनाने में जो यूज करते हैं हम लोग, कागज जिस पे हम लोग लिखते हैं उसमें भी किसकी महत्व होती है, Sodiumhydroxide की ही जरूरत होती है। ठीक है, तो उसमें अब इतना तो बात हो गया कि हम लोग पढ़ते भी हैं कि कागज बनता कैसे है, तो कागज बनता है बम्बू प्लांट से, मतलब बांस के जो पेड़ होते हैं उससे बनता है। लेकिन बनता है जैसे ज़्यादा पेज वाइट होते हैं तो पेज वाइट करने के लिए हो सकता है कि Sodiumhydroxide का उपयोग किया जाता होगा, कुछ केमिकल लगाया जाता होगा। ठीक है, तो इतना में कोई दिक्कत है आप लोगों को? यदि ना दिक्कत हो तो कमेंट में बताइएगा। ठीक है, और मेरे इस चैनल पे यदि आप नए हो तो इस चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर दीजिएगा। फिर आगे हम बढ़ते हैं। अब इसी टॉपिक में क्लास टेंथ में एक नया टॉपिक है जिसका नाम है विरंजक चूर्ण। विरंजक चूर्ण, विरंजक चूर्ण क्या है? पहला इसमें बनाने की विधि में हमने बताया है Sodiumhydroxide, और यह मेरा दूसरा विधि है जिसका नाम है विरंजक चूर्ण। और इसका विरंजक चूर्ण का सूत्र ऑब्जेक्टिव में आता है, जिसका सूत्र होता है C A O C L two, C A O C L two, जिसको हम पढ़ते हैं हिंदी की भाषा में सी ए को पढ़ते हैं कैल्शियम, ओ को पढ़ते हैं ऑक्सी और सी एल टू को पढ़ते हैं क्लोरीन। तो अगर हम ऐसे पढ़ना चाहें तो इसको पढ़ेंगे कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड, ऑक्सीक्लोराइड है ना। विरंजक चूर्ण का सूत्र क्या होगा? CaOCl2, और इसका नाम क्या होगा? तो कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड। इतना में कोई दिक्कत नहीं होगा। तो देखिए यहां से सवाल कितने टाइप से आएंगे हम ये बता दे रहे हैं आपको। विरंजक चूर्ण का सूत्र क्या होता है? तो सूत्र क्या होता है? CaOCl2, ठीक है। फिर आपसे पूछेगा कि CaOCl2 का रासायनिक नाम क्या है? तो CaOCl2 का रासायनिक नाम क्या है? कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड, ठीक है। इतना में कोई दिक्कत नहीं। अब चलिए हम बन, बनाने की विधि पे बात करते हैं। जैसे सोडियम हाइड्रोक्साइड की बनाने की विधि थी, उसी प्रकार कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड अर्थात विरंजक चूर्ण बनाने की भी विधि है। तो इसमें क्या होता है कि जैसे हम लोग बूझा हुआ चूना, हर समय आपको बात किया जा रहा है कि बूझा हुआ चूना, तो बूझा हुआ चूना का सूत्र होता है CaOH का होल ट्वाइस, जिसको हम लोग कहते हैं कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, ठीक है, CaOH का होल ट्वाइस। जैसे एक आता है CaO, जिसको हम लोग कहते हैं संगमरमर या खड़िया, जिसको चूना पत्थर भी कहा जाता है। तो देखिए बनाने की विधि में एक एक स्टेप समझिएगा। जो विरंजक चूर्ण बनता है वह कैसे बनता है। तो एक टेम्परेचर डिनोट किया जाता है, जैसे हम लोग हाई टेम्परेचर दे सकते हैं 100 डिग्री सेल्सियस, लेकिन विरंजक चूर्ण बनाने के लिए 40 डिग्री सेल्सियस ताप दिया जाता है। अर्थात 40 डिग्री सेल्सियस कहने का मतलब यह है कि जो हम बनाएंगे विरंजक चूर्ण, उसका जो गर्मी होगा, उसका जो टेम्परेचर होगा, वह कितना डिग्री होगा? 40 डिग्री सेल्सियस का टेम्परेचर होगा। तो देखिए इसमें इसका मतलब यह है कि आप विरंजक चूर्ण में अगर पढ़ना स्टार्ट किए हो तो बूझा हुआ चूना समझ जाए। बूझा हुआ चूना उसको कहते हैं जब घर बनता है तो घर में सफ़ेदी के रूप में जैसे पहले चूना लगाया जाता है, वह चूना यही होता है जिसका नाम होता है CaOH का होल ट्वाइस, ठीक है। चलिए आते हैं, बात करते हैं। जैसे लिखता है कि बूझा हुआ चूना को, बूझा हुआ चूना को 40 डिग्री सेल्सियस ताप पर क्लोरीन गैस प्रवाहित करने पर करने पर विरंजक चूर्ण प्राप्त होता है, प्राप्त होता है। समझिएगा जरा, कहने का मतलब क्या है। दो नंबर में आता है कि विरंजक चूर्ण बनाने की विधि लिखिए, तो लिखेंगे वहां पे बूझा हुआ चूना को 40 डिग्री सेल्सियस ताप पर क्लोरीन गैस प्रवाहित करने पर विरंजक चूर्ण बनता है, जिसका रासायनिक सूत्र CaOCl2 होता है, जिसको हम कहते हैं कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड। तो जैसे देखिएगा बनाने में क्या होता है कि जैसे विरंजक चूर्ण प्राप्त होगा तो हम क्या करेंगे, बुझा हुआ चूना ले लिए CaOH का होल ट्वाइस, बुझा हुआ चूना।
और बुझा हुआ चूना पे कितना डिग्री सेल्सियस ताप पे क्लोरीन गैस देना है? देना है 40 डिग्री सेल्सियस ताप पे। तो जैसे ये एक तीर बना लेंगे और इस तीर पे 40 डिग्री सेल्सियस ताप का टेम्परेचर देंगे, ठीक है। बुझा हुआ चूना पे कितना डिग्री का ताप दे दिए? 40 डिग्री सेल्सियस ताप का। और इसमें हमने क्लोरीन गैस को दिया। जैसे मान लेते हैं ये मेरा मार्कर बुझा हुआ चूना है, ठीक है, और इस बुझा हुआ चूना को हम गर्म कर रहे हैं, ठीक है, ये गर्म हो रहा है और गर्म करने के दौरान हम इस पे कौन सा गैस दे दिए? क्लोरीन गैस दे दिए। तो मतलब क्या कि प्लस Cl2 दे दिए, और Cl2 जब दिए तो यह बना लिया विरंजक चूर्ण CaOCl2, है ना। ये इसका यही रिएक्शन है। बस क्या है, बुझा हुआ चूना है, क्लोरीन, इसको टेम्परेचर दिए 40 डिग्री सेल्सियस, और देने के बाद क्लोरीन गैस प्रवाहित किए, और प्रवाहित करने के बाद यह क्या बना लिया, CaOCl2 बना लिया, ठीक है। तो विरंजक चूर्ण में कोई दिक्कत, बनाने की विधि, टेम्परेचर ऐसे होता है कि विरंजक चूर्ण बनाने के लिए टेम्परेचर कितना देना पड़ता है, तो कितना देना पड़ता है, 40 डिग्री सेल्सियस ताप देना पड़ता है। इसमें कौन सा रासायनिक यौगिक का इस्तेमाल किया जाता है, तो CaOH का होल ट्वाइस का इस्तेमाल किया जाता है। कौन से गैस का इस्तेमाल किया जाता है, तो क्लोरीन गैस का इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। तो जैसे विरंजक चूर्ण बना लिए, विरंजक चूर्ण बनाने के बाद कुछ गुण आई, जैसे हम लोग ही देखते हैं भौतिक गुण और रासायनिक गुण। दूध से दही का बन जाना रासायनिक परिवर्तन है। तो मीन्स क्या कि जैसे विरंजक चूर्ण में भी कुछ भौतिक गुण आई और कुछ रासायनिक गुण आई। जैसे रासायनिक गुण क्या हुआ कि जैसे इसमें क्लोरीन जो गैस था, ये जो क्लोरीन गैस था, यह क्लोरीन गैस गंध दे रहा था, है ना। ये कैसा दे रहा था, इसका प्रकृति ही था क्लोरीन गैस का गंध देना, इसका भौतिक गुण है। जैसे क्लोरीन गैस, जैसे विरंजक चूर्ण बना, उसके बाद विरंजक चूर्ण को देखा गया तो देखा गया कि क्लोरीन गैस जो मतलब हर समय गंध ही दे रहा था। तो मीन्स क्या है कि यह क्या कर रहा है, यह गंध को दे रहा है, ठीक है। इसके बाद था यह कुछ हल्का पीला रंग का हो जा रहा था। कौन? विरंजक चूर्ण पीला रंग का हो जा रहा था। इसका भौतिक गुण हम लोगों ने देखा। जैसे वैज्ञानिक जब इसका प्रयोग किए होंगे तो प्रयोग करने के बाद उनको मिला क्या कि वह क्लोरीन गैस क्या कर रहा था, मतलब थोड़ा सा स्मेल दे रहा था। फिर एंड द उसका रंग कैसा हो रहा था, पीला रंग का हो रहा था। तो एंड अब ये भौतिक गुण था इसका, क्या कौन सा गुण था, भौतिक, भौतिक गुण। अब है रासायनिक, जो आप कराएंगे। भौतिक में आपका कोई लेना देना नहीं है उससे, है ना। भौतिक में क्या बारिश होना है तो ये आपके हाथ की तो बात नहीं है, लेकिन रासायनिक गुण आप करा सकते हैं। यदि जल है, पानी है, उसमें यदि हम चीनी मिलाएं तो शरबत बन गया। तो उसी प्रकार रासायनिक गुण कैसे हुआ, तो विरंजक चूर्ण में पानी मिला, पानी मिलाएं, गर्मी दिए, उसको ऑक्सीजन दिए तो क्या क्या रिएक्शन किया, उसमें हम आपको दो रिएक्शन अभी बताते हैं। जैसे क्या है, यह रासायनिक गुण है। तो रासायनिक गुण में पहला क्या था कि जो विरंजक चूर्ण था CaOCl2, ठीक है, यह विरंजक चूर्ण था और इसको जब जल दे दिया गया, मतलब पानी से रिएक्शन कराया गया। रासायनिक गुण में यही है, रासायनिक गुण में आपको ये बताएंगे कि यह रिएक्शन करेगा। तो विरंजक चूर्ण जब जल से रिएक्शन कर रहा था, H2O से रिएक्शन कर रहा था, तो ये बना क्या रहा था, CaOH का whole twice and chlorine gas को निकाल रहा था, ठीक है। पहले क्या था, विरंजक चूर्ण को किससे अभिक्रिया कराएं, जल से अभिक्रिया कराएं, और जल से अभिक्रिया कराने के दौरान वह क्या बनाया, बुझा हुआ चूना और क्लोरीन गैस बनाया। रासायनिक अभिक्रिया में बाएं पक्ष वाले को क्या कहते हैं, फर्स्ट चैप्टर में बताए थे आपको, अभिकारक। क्या कहते हैं, अभिकारक। और जो दायां साइड में होता है उसको हम लोग कहते हैं प्रतिफल या उत्पाद, है ना। इसके तीर चिन्ह का देने का भी योगदान है, हम पिछले वीडियो में बताए थे, नहीं देखे होंगे तो देख सकते हैं। तो विरंजक चूर्ण का हमने अभिक्रिया कराया जल से, जिसके कारण वह बुझा हुआ चूना तथा क्लोरीन गैस को दिया। अब ये पहला रिएक्शन था हम लोगों का। दूसरा रिएक्शन यह है कि CaOCl2 विरंजक चूर्ण को जब गर्मी मिला, जब टेम्परेचर मिला, तो जब इसको गर्मी दिया गया, इसको गर्म किया गया CaOCl2 को, तो देखिए गर्म हम करेंगे किसको, बुझा हुआ चूना को करें या CaOCl2 को गर्म करें, तो यह क्लोरीन गैस को नहीं देगा, O2 gas देता है। तो इसमें दो इतना ही बात था, लेकिन मैं एक बार इसको फिर से रिपीट कर रहा हूँ। विरंजक चूर्ण का सूत्र होता है CaOCl2। इसको बनाने की विधि है कि बुझे हुए चूने पर 40 डिग्री सेल्सियस ताप पर कौन सा कौन सा गैस प्रवाहित करते हैं, क्लोरीन गैस प्रवाहित करते हैं, तो विरंजक चूर्ण प्राप्त होता है। उसके बाद उसमें दो हम लोग भौतिक गुण देखे कि क्लोरीन गैस क्या कर रहा था, गंध दे रहा था, इसका हल्का पीला रंग हो रहा था। रासायनिक गुण में हमने दो आपको रिएक्शन बताया। जो पहला रिएक्शन यह था कि यह जब जल से रिएक्शन कर रहा था तो बुझा हुआ चूना तथा क्लोरीन गैस को निकाल रहा था। तो एंड विरंजक चूर्ण को जब हमने गर्म किया तो गर्म करने के दौरान कुछ चीज़ अवशोषित कर लेता है। कोई भी प्रोडक्ट अगर गर्म करेंगे तो कुछ मटेरियल, उसका जो जल वाला मटेरियल होता है वह क्या होता है, निकल जाता है, अवशोषित हो जाता है। और उसके बाद यह कौन सा गैस निकालता है, O2 gas बना देता है। ठीक है, यदि मेरा यह वीडियो जो अभी हम बनाए हैं, यह वीडियो यदि आपको अच्छा लग रहा हो तो इस वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और जो अभी हम पढ़ाए हैं फिर इसको आगे हम अगले वीडियो में जो बनाएंगे उसमें हम आपको बताएंगे। इसके लिए अभी फ़िलहाल आप मन लगाकर पढ़ते रहें क्योंकि एग्ज़ाम आपके जस्ट नज़दीक ही है। फिर हम लोग अगले वीडियो में मिलेंगे, इसके लिए धन्यवाद।